आशा करता हूं आप सब बहुत अच्छे होंगे। मेरा नाम है सिद्धांत अग्निहोत्री, Study Glows पे आपका बहुत बहुत स्वागत है। ये गजब की स्टडी सामने आई है कि भैया अगर बहुत ज़्यादा आलू खाओगे, स्पेशली बेक्ड और फ्राइड, तो आपको depression हो जाएगा या फिर anxiety हो जाएगी, तो आपको पैनिक अटैक्स पड़ सकते हैं, आपका अवसाद हो सकता है। क्या वाकई में ऐसा है? बात करेंगे। तो ये नई रिसर्च जो है उसने सजेस्ट किया है। ये इस तरीके की रिसर्च जो है वो छपती रहती है और हम सबको डराती रहती है। तो रिसर्च में बेसिकली क्या है, ये बेसिकली PNAS ने रिसर्च जो है वो पब्लिश की है, Proceedings of the National Academy of Sciences of the United States of America. तो इन्होंने बताया है, चाइना में रिसर्च हुई है कि अगर बहुत ज्यादा French fries, बेक्ड पोटैटो खाओगे तो आपको हाई रिस्क ऑफ depression और हायर रिस्क ऑफ anxiety हो जाएगी, यानी कि अवसाद ज्यादा होगा और anxiety भी ज्यादा होगी, बेचैनी ज्यादा होगी। हम सबको पता है कि एक नेगेटिव इमोशन से ही अगर आपने उसको कंट्रोल नहीं किया तो वो सीधा सीधा depression तक चला जाता है। हमारा एक नया channel Crime World को आपको सब्सक्राइब करना है, डिस्क्रिप्शन और कमेंट बॉक्स में उसका लिंक दिया है। कल हमने श्री प्रकाश शुक्ला की स्टोरी पब्लिश की थी और अब हम भारत के सबसे बड़े सेक्स स्कैंडल की स्टोरी पब्लिश करने वाले हैं। तो फटाक से इस चैनल को सब्सक्राइब करें और हमारा ये जो शानदार पब्लिक स्पीकिंग का कोर्स है, मात्र तीन सौ रुपए का कोर्स है, 300 का कोर्स है। आपको कूपन कोड यूज करना है स्पीक। साइकोलॉजिस्ट डॉक्टर मयूरिका दास अब अगला सेशन पर्सनल ब्रांडिंग पे लेंगे, तो बिल्कुल भी मिस ना करें। हमारे Study Glows App को डाउनलोड करें और कोर्स को अवेल करें। तो रिसर्चर्स ने क्या किया है, तकरीबन डेढ़ लाख लोगों को यूनाइटेड किंगडम में इस स्टडी के लिए लिया। अब इसमें जो एवरेज थे वो 11 साल। उसके बाद देखा भाई इनके ऊपर स्टडी की, इनको लो भैया French fries, खूब फ्री में French fries. इस तरीके की स्टडी में मजा भी बहुत आती है कि बर्गर खा रहे, पिज्जे खा रहे, तो इसीलिए भैया लो French fries, लो बेक्ड पोटैटो, लो फ्राइड पोटैटो। हमारे फिंगर चिप्स भी बनते हैं। आलू एक तरीके से हमारा राष्ट्रीय भोजन है। दोस्तों मेरा भी यही है, अगर आलू ना हो तो मजा ही नहीं आती है। तो लौकी में आलू डालो, तरोई में आलू डालो, तरोई तरोई साइड कर दो, आलू खा जाओ, ऐसा ही होता है। तो आलू तो बहुत ज़्यादा जरूरी है हमारे लिए यार, लेकिन आलू फैट भी बहुत ज़्यादा बढ़ाता है, कार्ब्स होते हैं बहुत ज़्यादा। तो people frequently consuming food items, इन्होंने ये देखा कि आप अगर आप French fries खाओ, छोटे छोटे है ना जो हमारे फिंगर चिप्स होते हैं, वही उसको स्लाइस में काट दो, बढ़िया आलू को तल के हो गए French fries, तो उसमें आपको depression होता है। 12% मोर लाइकली, 12% ज्यादा आपको चांसेस होते हैं कि आप anxiety रिलेटेड इश्यूज जो है वो डेवलप कर लो। अगर मान लीजिए मैं इस तरीके का खाना नहीं खा रहा हूं और एक कोई दूसरा इस तरीके का खाना खा रहा है, तो उसको 12% ज्यादा चांसेस है और depression के 7% ज्यादा चांसेस है। यानी कि अगर इस तरीके का खाना खाओ तो ये प्रॉब्लम्स हो सकती है। लेकिन क्यों बड़ी बात है कि भाई ऐसा French fries में क्या होता है जिसकी वजह से हमको depression हो सकता है? तो इसका जवाब एक केमिकल में छुपा है। सब कुछ केमिकल लोचा चल ही रहा है हमारे दिमाग में। खुश होते हो तो लो भैया एड्रेनालाइन कह लो, डोपामाइन आ जाता है, ऑक्सीटोसिन आ जाता है, ठीक है। तो बहुत ज़्यादा जोश आता है, परेशान होते हो तो एड्रेनालाइन आ जाता है। तो यही सब केमिकल लोचा जो है वो हमारे दिमाग में जो है वो चलता रहता है। अब एक्सपर्ट्स बताते हैं ये वाला जो केमिकल नहीं है एक्रिलामाइड, ये जो सब्सटेंस होता है स्टार्ची फूड में प्रेजेंट होता है, जिसमें ज्यादा स्टार्च होता है, जैसे पोटैटोज हो गया, राइस हो गया। अब अगर मान लो कि आप जैसे पोटैटोज बहुत ज्यादा खाओगे तो उसमें ये, ये जो सब्सटेंस है वो ज्यादा होगा, बेक्ड होगा हाई टेम्परेचर पे, और इसकी वजह से ये जब आप केमिकल लोगे तो आपको अवसाद हो सकता है, anxiety हो सकता है। साथ ही साथ लॉन्ग टर्म एक्सपोजर में और ज्यादा हालत जो है वो खराब हो सकती है। तो हम क्या करें भैया? अब देखिए ये इसमें ऐसे हवा में कुछ नहीं बोल दिया है। इस study को एक और जगह पब्लिश, एक और पेपर का रेफरेंस लिया, इसमें इस केमिकल को जेब्रा फिश को दिया गया। ये जो एक्रिलामाइड आपको दिख रहा है इसको जेब्रा फिश को दिया गया। अब जब इस केमिकल को एक मछली को दिया गया तो मछली जो है उसने दूसरी मछलियों से बोलना ही छोड़ दिया, बोलती तो नहीं है, सोशलाइज करना छोड़ दिया, वो एकदम डार्क में चली गई, ठीक है। यानी कि उसने भी हायर लेवल ऑफ anxiety जो है वो दिखाई मछलियों में भी। तो यानी कि ये केमिकल जो है ये काम करता है। अब जेरा फिश, ये जेब्रा फिश ने ये भी कि भैया टैंक्स को एक्सप्लोर ही नहीं कि बड़ा सा टैंक होता है इधर जाओ उधर जाओ, नहीं, वो बस एक जगह गई और वहीं रही। depression में भी यही होता है कि आप एक जगह जाते हो वहां से निकलते ही नहीं हो, अकेलापन आपको काटने को दौड़ता है। तो ये पेपर का रेफरेंस यानी कि ये तो बिल्कुल साबित हो गया है, लेकिन क्या हम, ये जेब्रा फिश होती है, क्या हम अब French fries को खाना छोड़ दें? यहां पे कैच है दोस्तों, यहां पे बोला है कि देखो ये एक वेकअप कॉल है, आप परेशान मत होइए। इसमें बताया है कि अगर आप बहुत ज्यादा खा रहे हो, लॉन्ग टर्म एक्सपोजर, हर कोई फ्रेंच फ्राई फ्राइज ही खा रहा है, बेक्ड पोटैटो खा रहा है, अगर आप बहुत ही ज्यादा ले रहे हो तब यहां पे दिक्कत होगी। अगर नॉर्मल क्वांटिटी में ले रहे हो तो किसी को कोई दिक्कत नहीं है। तो अच्छे से आराम से एक बैलेंस्ड डाइट लेते रहो, क्योंकि देखिए ये तो बात सही है भाई कि बहुत अब जितनी भी प्रॉब्लम्स होती है वो केमिकल्स की ही वजह से होती है, मेटल्स की ही वजह से होती है, हमारे शरीर में जो भी बीमारी होती है। तो अगर हम कोई भी चीज़ एक्सेस मात्रा में ले रहे हैं तो वो तो डेंजरस है ही। तो इसीलिए यहाँ पे बोला है कि अगर आप ठीक है थोड़ा बहुत ले रहे हो तो चलता है, लेकिन आप बहुत हर वक्त आलू ही आलू, वो भी बेक्ड फ्राइड, तो वो फिर आपके लिए डेंजरस हो सकता है। बस इतना आपको ध्यान रखना है, बाकी बहुत ज़्यादा चिंता करने की ज़रूरत नहीं है। बाकी आप अपना मेंटल हेल्थ का ख्याल रखें भैया, योगा करें, मेडिटेशन करें, खुश रहें, माइंड रिलैक्सेशन एक्सरसाइज करें, तो आपको बहुत ज़्यादा फायदा होगा। फिलहाल आप हमारे जो क्राइम वर्ल्ड है उसमें ज़रूर उसको ज़रूर सब्सक्राइब करें, नई कहानी आने वाली है। और ये जो पब्लिक स्पीकिंग का course उसमें तो साइकोलॉजिस्ट डॉक्टर मयूरिका दास खुद ही साइकोलॉजिस्ट है, तो आपकी टेंशन ही खत्म हो जाएगी। This is Siddhant Agnihotri signing off.